Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन, आपकी एसएसटी एजुकेटर। आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास 9th students के लिए सामाजिक विज्ञान में इतिहास में चैप्टर नंबर 4 के most important question answer. Chapter का नाम है वन्य-समाज और उपनिवेशवाद। इस चैप्टर का काफी सारा हम जान चुके हैं, यानी कि पूरा चैप्टर का डिस्क्रिप्शन पार्ट जो है अलग अलग वीडियोस में अलग अलग टॉपिक को आपको समझा दिया गया है। उसके बाद इसके एनसीईआरटी सॉल्यूशंस भी आपको बता दिए गए हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी आपको बता दिए गए हैं। और अब बारी आती है आज के सेशन की, जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सेशन। जी हाँ, और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की डिमांड आप सभी की रही थी कि मैम इस चैप्टर में कौन कौन से क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, जिनकी प्रोबेबिलिटी एग्जाम में आने की ज़्यादा रहती है। तो बस उसी तरीके के क्वेश्चन मैं एकदम एग्जाम के पैटर्न पर बेस्ड आपके लिए लेके आई हूँ। ऑलराइट, चलिए तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज़्यादा से ज़्यादा आज के इस वीडियो को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास 6 से लेकर क्लास 12 तक के सारे courses free of cost, high quality education के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ। जी हाँ, हम आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में प्रोवाइड कराते हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेस हैं हमारे पास, जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही जगह एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराए जाते हैं। और अगर आपको ई बुक्स और नोट्स की भी जरूरत है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दी गई है, वहां जाइए, क्लिक कीजिए और सारी जानकारी आप प्राप्त कर लीजिए। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर। अब पैटर्न क्या रहेगा, तो पैटर्न ये रहेगा कि टोटल होंगे 20 क्वेश्चन। जी हाँ, 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर आपको हर एक चैप्टर से प्रोवाइड कराए जाते हैं। पैटर्न ये होता है कि सबसे पहले आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन कराए जाएंगे, अति लघुत्तरीय प्रश्न जिनके आंसर बहुत छोटे छोटे लिखने होते हैं, ऐसे सवाल होंगे 10। उसके बाद होंगे लघुत्तरीय प्रश्न, ऐसे सवाल होंगे 5, और फिर होंगे दीर्घोत्तरीय प्रश्न जो भी होंगे 5, यानी कि 10, 5 और 5, टोटल 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराने वाली हूँ। चलिए तो शुरू करते हैं आज का ये सेशन आपके लाइक और शेयर के साथ। और ये रहा पहला क्वेश्चन। शुरुआत करेंगे हम अति लघुत्तरीय प्रश्नों से। अति लघुत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न ये है कि आखिर वन विनाश किसे कहते हैं, वनों का विनाश करना क्या कहलाता है। क्वेश्चन के आंसर आप देंगे, कैसे देंगे, कहाँ देंगे, कमेंट बॉक्स में देंगे, ठीक है। पूरा चैप्टर पढ़ा है, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, mcq सब कुछ करे हैं और सवाल है बहुत आसान, क्योंकि चैप्टर ही आसान है, पढ़ा है तो आसान है, नहीं पढ़ा है तो नहीं आसान है, ठीक है। अब ये सवाल तो सबसे ज्यादा इजी है कि वन विनाश किसे कहते हैं। अगर चैप्टर नहीं भी पढ़ा है तब भी हमें पता है वन विनाश किसे कहते हैं। तो देखिए, वनों के लुप्त होने को सामान्यतया वन विनाश कहते हैं। लुप्त होना यानी कि खत्म होना, क्लियर हो रही है बात? यानी कि जब वनों को वन बाय वन काटा जाएगा, लोग अपनी जरूरतों के लिए वनों का दुरुपयोग करेंगे। ठीक है, उपयोगी होते हैं वन, लेकिन उनका उतना ही उपयोग हमें करना होता है जितनी हमें जरूरत है। यानी कि हमें किसको अपनाना होता है? सतत पोषणीय विकास को अपनाना होता है, सतत पोषणीय विकास को। और अगर आप इसको नहीं अपनाते हो, अगर इसको आप नहीं अपनाते हो तो रीजन क्या होगा? वन लुप्त होंगे, खत्म होंगे, वनों का विनाश होगा। ठीक है, तो सतत पोषणीय विकास का यहाँ पर क्या मतलब है कि हमें इस तरीके से खुद का डेवलपमेंट करना है, विकास करना है, इस तरीके से वनों की चीजों का उपयोग करना है ताकि वो चीजें सही मात्रा में सदुपयोग के साथ हम यूज करें और साथ ही साथ मात्रा में, मतलब इतनी मात्रा उनकी बची रहे कि आगे की जो जनरेशन है, आगे की जो पीढ़ी है, भविष्य के लिए वो संसाधन हमारे लिए बचे रहें। हम ठीक से उपयोग करें, हमारे लिए बचे रहें, आगे भी बचे रहें। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 2 है, औपनिवेशिक काल में वन विनाश के मुख्य कारण बताइए। क्या पूछा गया है? औपनिवेशिक काल में वन विनाश के मुख्य कारण बतलाइए। देखा जाए, चलिए, औपनिवेशिक काल का मतलब क्या है? यानी कि जब अंग्रेजों का शासन था, अंग्रेजों ने भारत को जब अपना औपनिवेशिक बनाया था तो उसमें वन विनाश के मुख्य कारण क्या थे, क्यों वो वन विनाश कर रहे थे, वनों को, पेड़ों को बहुत तेजी से काट रहे थे। ठीक है, उसके कारण पूछे हैं। ठीक है, तो जल्दी से कमेंट करके आप भी बताइए, मैं भी बताती हूँ कि क्या क्या कारण थे। तो मुख्य कारण कुछ इस तरीके से है कि वो जमीन की बेहतरी करना चाहते थे। अब आप कहेंगे कि वनों को काट के भी भला जमीन की बेहतरी हो सकती है, कैसे हो सकती है? अब उनकी नजर में जमीन की बेहतरी क्या थी, इसको समझने की कोशिश करिएगा। अंग्रेज क्या करते थे, अंग्रेज क्या सोचते थे, ठीक है, जमीन के बेहतरी के मामले में। ठीक है, इनका कंसेप्ट था कि वन जो है, वन अनुत्पादक होते हैं। क्या कहते थे? अनुत्पादक होते। अब आप कहेंगे इतने बड़े बड़े पेड़ खड़े हैं, उग के ही खड़े, उत्पादन ही हो रहा है, लेकिन वो वन को अनुत्पादक समझते थे। किसको? वनों को जो है अनुत्पादक समझते थे। कैसे? कि जंगल खड़ा हुआ है, उससे रेगुलर इनकम आपकी कुछ नहीं हो रही है। आप जंगल को साफ कर दोगे, हमें खाली जमीन मिल जाएगी, खाली जमीन मिलेगी तो हम उस पर खेती करेंगे, खेती करेंगे तो हर मौसम में अलग अलग फसल आएगी और क्या आएगा, पैसा आएगा। सीधी सी बात है, रेवेन्यू जनरेट होगा। क्लियर हो रही है बात? तो इस तरीके से वो वनों को अनुत्पादक समझते थे और वनों को काट रहे थे क्योंकि वो जमीन की बेहतरी करना चाहते थे कि वनों को काट के जो जमीन मिलेगी उसमें हम कृषि कार्य करेंगे, बड़े बड़े बागान लगाएंगे, ठीक है, और लोगों के रहने के लिए जगह भी होगी, लोगों को भोजन मिलेगा कृषि के माध्यम से। क्लियर हो रही है बात? चलो फिर रेल के पटरियों के स्लीपर हेतु लकड़ी की आवश्यकता होती थी, इसीलिए ये जो है क्या करते थे, वनों को काटते थे, वनों का विनाश करते थे। तो रेल की पटरियों के स्लीपर हेतु लकड़ी की आवश्यकता, क्लियर है बात? कैसे? उस समय जो 1850 का दशक था, कब का दशक था? 1850 के दशक में, 1850 के दशक में रेलवे का विस्तार जो है, रेलवे का विस्तार या रेलवे का विकास तेजी से हो रहा था। तो अब जहां रेल की पटरियां बिछाई जानी है तो उन रेल के पटरियों को बैलेंस बनाने के लिए, उनको संतुलन प्रदान करने के लिए, उनको कनेक्ट रहने के लिए जो है क्या बिछाई जाती थी, लकड़ी के स्लीपर्स बिछाए जाते थे रेल की पटरियों में। ठीक है, तो इसके लिए भी लकड़ी की आवश्यकता होती थी, जिसके चलते काफी सारे वनों को काटा गया था। और क्या करना चाहते थे, बागानों का विकास करना चाहते थे। बागानों का विकास कैसे करते वो? जब उन्हें जमीन मिलती तब वो बागान लगाते। जमीन कैसे मिलती? वनों को काट के मिलती, वनों के विनाश से मिलती। ठीक है, तो इन सब कामों के चलते जो है क्या हो रहा था, औपनिवेशिक काल में वनों का विनाश हो रहा था। और अंग्रेज क्या करते थे, और ये करते थे कि यहाँ से जो लकड़ी उन्हें मिल रही थी वो अपने देश में भेजते थे, ताकि वहां भी यहाँ की लकड़ी उपयोग हो सके, उनके जहाज बन सके, उनके रेलवे का विस्तार हो सके, उन्हें इमारती लकड़ी मिल सके। चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है, खेती के विस्तार को क्या माना जाता है, इससे क्या नुकसान है? खेती के विस्तार को क्या माना जाता है और अगर खेती का विस्तार हो रहा है तो इससे क्या नुकसान है? अब आप कहेंगे कि भाई खेती के विस्तार से भला क्या नुकसान हो सकता है। ठीक है, तो भाई वनों को काट कर खेती का विस्तार उस दौर में किया जा रहा था। तो सुनो, अब खेती के विस्तार को क्या माना जाता है? विकास का सूचक। खेती का विस्तार हो रहा है तो विकास का सूचक है। पहला क्या पूछा हमसे कि खेती के विस्तार को क्या माना जाता है। ठीक है, एक पार्ट हमारा ये है, तो खेती के विस्तार को विकास का सूचक माना जाता है। क्या माना जाता है? विकास का सूचक माना जाता है। अब दूसरा पार्ट क्या है कि इससे क्या नुकसान होता है? इससे क्या नुकसान होता है? इससे वन क्षेत्र में कमी आती है। अब जब खेती का विस्तार करेंगे, खेती के विस्तार के लिए जमीन चाहिए, जमीन के लिए जंगलों को, वनों को काटना पड़ेगा। ठीक है, तो उससे क्या होगा? वन क्षेत्र में कमी आएगी ही। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 4 है, स्लीपर किसे कहते हैं? क्या पूछा गया है? स्लीपर किसे कहते हैं, बता दो जल्दी से। अभी हमने क्वेश्चन नंबर शायद सेकेंड में पढ़ा है ये। ठीक है, स्लीपर बताओ जल्दी से।
कमेंट करके बताना है, आपको बताना है। और हाँ, मेक श्योर कि आप सभी ने लाइक और शेयर बराबर से किया है कि नहीं किया है। अगर नहीं किया है तो जल्दी से लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। चलिए, स्लीपर किसे कहते हैं इसको समझ लेते हैं। तो देखें, रेल की पटरी के आर पार लगे लकड़ी के तख्ते, क्या है ये तख्ते हैं, इनको, इसको तख्ते को हम कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो रेल की पटरी जो होती है उसके आर पार जो लकड़ी के तख्ते लगे होते हैं वो क्या करते हैं, पटरियों को उनकी जगह पर रोके रखते हैं ताकि पटरियां अपनी जगह से हिल डोल ना पाए, पटरियों का बैलेंस बना रहे, ठीक है। तो उसे क्या कहेंगे हम, स्लीपर कहेंगे। तो रेल की पटरी के आर पार लगे लकड़ी के तख्ते जो पटरियों को उनकी जगह पर रोके रखते हैं, ये ता है, आधा ता है यहाँ पर, ठीक है। तो उन्हें क्या कहते हैं, स्लीपर कहते हैं। वो लकड़ी के ही बने होते थे। ऑलराइट, क्वेश्चन नंबर 5 बहुत आसान है, आंसर जल्दी से कमेंट में आना चाहिए। भारत का पहला वन महानिर्देशक कौन था, बता दो जल्दी से। कई बार इनका नाम मैंने आपको हर एक सेशन में बताया है, हर एक सेशन में। तो चलिए देखा जाए इसका आंसर। कौन थे ये भारत के पहले वन महानिर्देशक? ये थे जर्मन विशेषज्ञ डायट्रिच ब्रैंडिस। क्या नाम था इनका? डायट्रिच ब्रैंडिस। और कहाँ के थे ये? जर्मनी के थे। इनको अलग से बुलाया गया था कि भाई भारत में वनों का प्रबंधन करना है, इसका काम हम आपको सौंपते हैं कि कैसे यहाँ का मैनेजमेंट किया जा सकता है, और इसी के चलते इनको भारत का पहला वन महानिर्देशक भी बनाया गया था। ऑलराइट, चलिए <clears throat> question number 6 है, इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कब और कहाँ करी गई? क्या पूछा गया है? इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना कब और कहां करी गई? देख लेते हैं, बहुत आसान है और सबसे इंपॉर्टेंट है ये सवाल, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना 1906 में, कब और कहां? तो कब का आंसर हो जाएगा 1906, 1906 में की गई। और कहां की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा देहरादून में करी गई। याद रहेगा आप, इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट की स्थापना 1906 में देहरादून में करी गई। इंपीरियल फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? देहरादून में है, जो किसके अध्ययन का काम कराता है? एक बात और सीख लो, ये यहीं पर ये जो है वैज्ञानिक वानिकी, वैज्ञानिक वानिकी ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 7 है, प्रथम भारतीय वन अधिनियम कब लागू हुआ था? क्या पूछा गया है? प्रथम भारतीय वन अधिनियम कब लागू हुआ था? बताओ जल्दी से। पहला भारतीय वन अधिनियम जब डायट्रिस ब्रैंडिस को यहाँ का वन महानिर्देशक बनाया गया था, उसी दौरान, ठीक है, प्रथम भारतीय वन अधिनियम लाया गया था। तो वो कब लागू हुआ था? जल्दी से बताइए कमेंट करके। काफी बार ये बात भी मैंने आपको सिखाई है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी सिखाया है और आंसर है इसका 1865 में। कब? प्रथम भारतीय वन अधिनियम 1865 में लागू हुआ था। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 8 है, भारतीय वन अधिनियम 1865 को कब संशोधित किया गया? अभी हमने पढ़ा कि पहला भारतीय वन अधिनियम आया था 1865 में। अब इसमें अमेंडमेंट कब किया गया? अमेंडमेंट या संशोधन कब किया गया? संशोधन का मतलब क्या होता है? संशोधन को हम बोलते हैं अमेंडमेंट, यानी कि सुधार। अमेंडमेंट या संशोधन का मतलब ये होता है कि पहले से कोई कानून बना हुआ है और किसी कारणवश, किसी सिचुएशन के हिसाब से, किसी परिस्थिति के हिसाब से तत्काल समय को देखते हुए अगर उसमें कुछ बदलाव की जरूरत आती है, कुछ परिवर्तन की जरूरत आती है, कुछ सुधार की जरूरत आती है, तो वो किया जा सकता है। तो ठीक उसी तरीके से जो पहला भारतीय वन अधिनियम 1865 में बना था, उसमें कब सुधार करा गया, कब संशोधन किया गया, कब अमेंडमेंट किया गया? ठीक है, चलिए, तो इसका आंसर बनता है कि इसको दो बार संशोधित किया गया, इसमें दो बार अमेंडमेंट किया गया है। कब कब? सबसे पहले जो है 1878 में किया गया था और दूसरी बार 1927 में किया गया था। तो जब 1878 में इसमें संशोधन किया गया था तो 1877 में वनों को तीन श्रेणियों में बांटा गया। 1878 में जो हुआ था, ध्यान से सुनिएगा, 1878 में जब हुआ था तो संशोधन ये हुआ था कि वनों को तीन श्रेणियों में बांटा गया। वो कौन कौन सी तीन श्रेणियां थी? पहली थी आपकी आरक्षित वन। जल्दी से कमेंट करके बताइए भाई, कमेंट आना चाहिए। आरक्षित वन, सुरक्षित वन और तीसरा था आपका ग्रामीण वन। ठीक है, तो जो आरक्षित वन थे वो सबसे ऊपर की कैटेगरी में रखे जाते थे, सबसे अच्छे माने जाते थे, क्योंकि आम जनता इसमें प्रवेश नहीं कर सकती थी, इन वनों की लकड़ी को नहीं काट सकती थी, इन वनों से कोई भी सामान नहीं ले सकती थी, अपने पशुओं को वे नहीं चरा सकते थे इनमें। क्लियर? तो 1878 में ये बात हुई थी। ऑलराइट, तो कब कब अमेंडमेंट हुआ या कब कब संशोधन हुआ? दो बार हुआ, 1878 और 1927। बना कब था यह अधिनियम? 1865 में। ठीक है, चलिए नौवां सवाल है, 1878 के अधिनियम में जंगलों को कितनी श्रेणी में बांटा गया? 1878 के <coughs> अधिनियम में जंगलों को कितनी श्रेणियों में बांटा गया? अभी बताया मैंने, बस वही बात है। तो बता दो जल्दी से कमेंट करके, इसका आंसर तो बन जाएगा भाई, देख के बता दो, बहुत आसान है भाई, बहुत आसान, जल्दी जल्दी। 1878 के अधिनियम में जंगलों को कितनी श्रेणियों में बांटा गया था? तो देखा जाए 3 श्रेणियों में बांटा गया था। ठीक है, 3 श्रेणियां कौन कौन सी थी? पहली थी आपकी आरक्षित, दूसरी सुरक्षित और तीसरी थी ग्रामीण। आरक्षित, सुरक्षित और ग्रामीण। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 10 है, आरक्षित वन से आप क्या समझते हैं? आरक्षित वन से आप क्या समझते हैं? ये जो आरक्षित वन 1878 में लाए गए थे, यानी कि वनों को 3 भागों में बांटा गया था, जिसमें सबसे पहली कैटेगरी के वन थे आरक्षित वन। वो किस प्रकार के थे, क्या उसकी विशेषताएं थी, आरक्षित वनों के अंतर्गत किन वनों को रखा गया था, क्या कायदे कानून बनाए गए थे उन वनों को लेकर, वो बात आपसे पूछी गई है। ठीक है, तो आरक्षित वन, सबसे अच्छे जंगलों को आरक्षित वन कहा गया है। यहाँ पर किसको? सबसे अच्छे जंगलों को आरक्षित वन कहा जाता है और गांव वाले इन जंगलों से अपने उपयोग के लिए कुछ भी नहीं ले सकते हैं। यहाँ पर सबसे अच्छे जंगलों को क्या कहा गया? जो सबसे अच्छे जंगल होते थे वो आरक्षित जंगल होते हैं और गांव वाले इन जंगलों से अपने उपयोग के लिए कुछ भी नहीं ले सकते थे। साथ ही साथ पशुओं को भी यहाँ पर चराने की अनुमति नहीं थी। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर अति लघुत्तरीय प्रश्न तो आपके हो चुके हैं, जैसा कि मैंने बोला था 10 अति लघुत्तरीय प्रश्न आपको कराए जाएंगे। अब बारी आएगी किसकी? लघुत्तरीय प्रश्नों की। ठीक है, तो भाई लघुत्तरीय प्रश्नों को मैं शुरू करूं उससे पहले जल्दी से एक बार चेक करके मुझे बता दो कि लाइक शेयर हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो। ऑलराइट, अब बात आ चुकी है लघुत्तरीय प्रश्नों की, कैसे लिखेंगे, कितना लिखेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं कितना लिखेंगे। 4 से 6 लाइन ही इसमें आपको लिखना है। ठीक है, अब कैसे लिखेंगे वो मैं बता रही हूं आपको। ठीक है, तो सवाल क्या है कि मनुष्य के लिए वनों की आवश्यकता के कारण बताइए, या वन क्षेत्र को बढ़ावा देना क्यों आवश्यक है, कोई 3 कारण बताइए। भाषा अलग है, मतलब दोनों है एक ही क्वेश्चन का। ये मैंने अथवा में क्यों लिख के बताया भाई आपको, ताकि क्वेश्चन आपसे जब घुमा के भी पूछा जाए तो आपसे बनना चाहिए, आंसर वही होगा। अक्सर क्या होता है, आप रट्टा मार के जाते हैं ना, है ना, तो आपने देख लिया हाँ भाई मनुष्य के लिए वनों की आवश्यकता के कारण बताइए, आपने 3 बार सवाल रटा, 6 बार आंसर रटा। अब आपने देखा कि भाई सवाल तो ये आ गया कि वन क्षेत्र को बढ़ावा क्यों आवश्यक है, वन क्षेत्र को बढ़ावा देना क्यों आवश्यक है, इसके कोई तीन कारण बताइए। अब बोलेंगे अब मैं क्या लिखूं इसमें, तो भाई वही लिखना है, बस आपको क्या समझना है, कंसेप्ट को समझना है। फिर आपके क्वेश्चन की लैंग्वेज क्या रहती है, वो किस तरीके से क्वेश्चन को घुमा के पूछते हैं, आपसे बनेगा। इसलिए मैं कहती हूँ रट्टा मारना छोड़ दो, कंसेप्ट पे ध्यान दो, ठीक है, चीजों को समझो। और ये सारी चीजें आपकी प्रैक्टिकल लाइफ से जुड़ी हुई हैं, कहीं कोई बाहर की चीजें नहीं है, कोई इमेजिनरी दुनिया की चीजें नहीं है। यहाँ पर कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या आपको कोई प्रोग्रामिंग नहीं पढ़ाई जा रही है, ठीक है। चलिए, तो मनुष्य के लिए वनों की आवश्यकता के कारण बताइए, वन क्षेत्र को बढ़ाना क्यों आवश्यक है, इसके कोई तीन कारण दीजिए, ठीक है। तो निम्न कारणों से वन क्षेत्र को बढ़ाना आवश्यक है। किन किन कारणों से देख लेते हैं। तो वन उत्पादों की प्राप्ति, वनों से हमें उद्योगों के लिए कच्चा माल, वन उत्पादों की प्राप्ति होती है। पहला पॉइंट क्या है यहाँ पर, वन उत्पादों की प्राप्ति होती है हमें। इससे क्या क्या प्राप्त होता है? वनों से हमें उद्योगों के लिए कच्चा माल प्राप्त होता है, इमारती लकड़ी प्राप्त होती है, जलाऊ लकड़ी प्राप्त होती है, बांस, गोंद, शहद, घास, यानी कि वन उत्पाद क्या क्या होते हैं उन सब के यहाँ पर कुछ के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। ये सब चीजें हमें प्राप्त होती हैं, ठीक है। तो इस कारण से हमें वनों को बढ़ाना आवश्यक है ताकि हमें वन उत्पादों की प्राप्ति होती रहे, एक कारण। दूसरा कारण, पर्यावरण संरक्षण तथा पारिस्थितिकी संतुलन। दूसरा कारण क्या है? पर्यावरण संरक्षण तथा पारिस्थितिकी संतुलन। आप वन क्षेत्र को बढ़ाएंगे, ज्यादा से ज्यादा वन लगाएंगे तो हमारा पर्यावरण सुरक्षित रहेगा, हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है वो संतुलित बना रहेगा, ग्लोबल वार्मिंग की समस्या नहीं आएगी, लोगों को पर्याप्त ऑक्सीजन मिल पाएगी, जंगली जानवरों के रहने का स्थान बना रहेगा, जंगल बने रहेंगे तो जानवर बने रहेंगे, जानवर बने रहेंगे तो उनकी जो प्रजाति है वो विलुप्त नहीं होगी। यही तो है पर्यावरण संरक्षण और पारिस्थितिकी संतुलन, ठीक है। तो वन पर्यावरण का संरक्षण करते हैं, प्रदूषण को बचाते हैं, ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या से हमें बचाते हैं, हमें ऑक्सीजन देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड खुद एब्जॉर्ब करते हैं, जंगली जानवरों के रहने के स्थान होते हैं, कई प्रजातियां उपयोगी होती हैं जो हमारे दैनिक जीवन में काम में आती हैं, ठीक है। तो पर्यावरण का संरक्षण करते हैं और पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने में सहायक होते हैं, ठीक है। फिर तीसरा जो है कारण है वनों के क्षेत्र को बढ़ाने का, वो है आपका क्या? प्रजाति संरक्षण। क्या है? प्रजाति संरक्षण। ऑलराइट, देखो वनों से हमें वन्य जीवों तथा वनस्पति की हजारों प्रजातियां मिलती हैं, ठीक है, बिल्कुल मिलती हैं। आप जाएंगे कोई भी, आप जंगल में घुसते हैं, आप बगीचे में घुसते हैं, आपको नहीं पता होता कि यहाँ पर कौन कौन से पेड़ पौधे हैं, कईयों के नाम नहीं पता होता, कई कई चीजें ऐसी होती हैं कि देखी होती हैं पर हमें नहीं पता उनका नाम हो। कई पेड़ पौधे ऐसे होते हैं जिनको कभी देखा भी नहीं होता, बड़े सुंदर होते हैं और ठीक है, तो यानी कि काफी सारी प्रजातियां जो है हमारी पृथ्वी पर वनस्पति की पाई जाती हैं।
तो वनों से हमें वन्य जीवों तथा वनस्पति की हजारों प्रजातियां मिलती, कई तरीके के जानवर, पशु पक्षी भी नए नए तरीके के देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है अमेज़न या पश्चिमी घाट के जंगल, ठीक है। पश्चिमी घाट के जंगलों के एक ही टुकड़े में पौधों की 500 अलग अलग प्रजातियां मिल जाती हैं, यानी कि एक ही जंगल में, जंगल के एक पार्ट में, छोटे से पार्ट में हमें क्या मिल जाता है, 500 पौधों की, 500 पेड़ों की अलग अलग प्रजातियां मिल जाएगी, ठीक है। कि 500 ऐसे पेड़ लगे हैं कि उनकी प्रजातियां ही अलग अलग हैं, सोचो आप, ठीक है। तो प्रजातियों का संरक्षण भी होता है वन क्षेत्र को बढ़ावा देने के कारण। तीन पॉइंट पढ़े हमने। पहला पॉइंट था क्या, देख लो भाई, पहला पॉइंट क्या था? पहला था वन उत्पाद की प्राप्ति, वन उत्पादों की प्राप्ति। <coughs> दूसरा क्या था, सेकंड क्या था, बताओ जल्दी कमेंट करके। पर्यावरण संरक्षण तथा पारिस्थितिकी संतुलन, पर्यावरण संरक्षण तथा पारिस्थितिकी संतुलन, ठीक है। तीसरा क्या है, प्रजाति संरक्षण, प्रजाति संरक्षण। तो इन तीनों कारणों से हमें वन क्षेत्र को बढ़ावा देने की आवश्यकता है। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है, औपनिवेशिक काल में खेती के तीव्र प्रसार के कोई तीन कारणों का उल्लेख कीजिए। औपनिवेशिक काल यानी कि जब अंग्रेजों का शासन हम पर था, उस समय खेती का तीव्र प्रसार क्यों किया जा रहा था ब्रिटिश सरकार के दौर में, उसके तीन कारण का हमें उल्लेख करना है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं। देखें तो उपनिवेशिक काल में खेती के तीव्र प्रसार के तीन कारण यहाँ पर निम्नलिखित हैं। कौन कौन से हैं? पहला है बढ़ती आबादी। पहला कौन सा है? बढ़ती आबादी। कैसे है? तो उपनिवेशिक काल में आबादी में तेजी से वृद्धि हुई। जब औपनिवेशिक काल था, अंग्रेजों का काल था, तो आबादी में तेजी से वृद्धि हुई, यानी कि लोगों की जनसंख्या, आबादी का मतलब है यहाँ पर जनसंख्या, जनसंख्या में भैया तेजी से वृद्धि होगी तो क्या होगा? जनसंख्या बढ़ेगी तो जनसंख्या को रहने के लिए जगह चाहिए, खाने के लिए भोजन चाहिए, खाने के लिए भोजन चाहिए, भोजन कहाँ उगाया जाएगा? जमीन पर उगाया जाएगा, खेतों में उगाया जाएगा। अब वन क्षेत्र बहुत ज्यादा है, कृषि क्षेत्र बहुत कम है, जनसंख्या बहुत ज्यादा है, तो वनों को काटना पड़ेगा ताकि वहां पर खेत बनाए जा सके, अनाज उगाया जा सके, जनता की भूख का जो है समाधान किया जा सके।
ठीक है, तो उपनिवेशिक काल में यानी कि अंग्रेजों के दौर में आबादी में तेजी से वृद्धि हुई, जनसंख्या में वृद्धि हुई और इस बढ़ती हुई आबादी या जनसंख्या के लिए खाद्य पदार्थों की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए, अब ज्यादा जनसंख्या है तो भाई भोजन ज्यादा लगेगा, तो खाद्य पदार्थों की यानी कि फूड प्रोडक्ट की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए जंगलों को साफ करके खेती का विस्तार किया गया। एक कारण कि उस समय आबादी बढ़ रही थी, इसीलिए खेती का तीव्र प्रसार किया गया। पहला कारण क्या बन गया? बढ़ती आबादी। ठीक है, पहला कारण क्या बन गया? बढ़ती आबादी। ठीक है, ऐसे पॉइंट आपको याद कर लेने हैं, बाकी थियरी मैं आपको समझा रही हूँ, कंसेप्ट समझा रही हूँ, तो आप अंदर का जो मटेरियल है वो आप खुद से लिख लेंगे अगर आपको पॉइंट याद है। ठीक है, दूसरा क्या है? व्यावसायिक फसलों को प्रोत्साहन दे रहे थे। अब अंग्रेज लोग क्या कहते थे कि वन जो है किसी काम के नहीं है, हमें इन जगह पर वनों को काट के बड़े बड़े बागान लगाने चाहिए, व्यापारिक फसलें उगानी चाहिए जिससे हमें ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हो, तो इसलिए खेती का विस्तार कर रहे थे। तो अंग्रेजों ने क्या किया? अंग्रेजों ने यूरोप के औद्योगिक उत्पादन के लिए कच्चे माल की पूर्ति हेतु व्यावसायिक फसलों को बढ़ावा दिया। उस समय यूरोप में क्या हो चुका था? औद्योगिकीकरण हो चुका था, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था, वहां पर काफी उद्योग धंधे लगाए जा चुके थे। तो हर जगह हर एक इंडस्ट्री में अलग अलग प्रोडक्ट बनता था, बनता ही है। प्रोडक्ट बनने के लिए रॉ मटेरियल चाहिए, मतलब कच्चा माल चाहिए। कच्चा माल कहाँ से मिलेगा? खेती से ही मिलेगा। ठीक है, तो कच्चे माल की पूर्ति हेतु व्यावसायिक फसलों का उत्पादन प्रारंभ किया, जैसे कि पटसन, गन्ना जैसे शक्कर बनाई जा सके, गेहूं जैसे अलग अलग तरीके के प्रोडक्ट बनाए जा सके, कपास जैसे कपड़ा बनाया जा सके, इसके उत्पादन को जमकर प्रोत्साहित किया, अतः खेती का तीव्र प्रसार हुआ। तो दूसरा कारण हमें क्या मिलता है? व्यावसायिक फसलों को प्रोत्साहन। व्यावसायिक फसलों को प्रोत्साहन। ठीक है, दो पॉइंट समझ में आ गए, कोई दिक्कत यहां तक? क्या कहते हो? दोनों पॉइंट क्लियर हो गए आपको? ठीक है, तो दो पॉइंट हमारे कौन कौन से हो चुके हैं? एक हो चुका है आपका बढ़ती आबादी और व्यावसायिक फसलों को प्रोत्साहन, और तीसरा इनने क्या बोला था? तीसरा इन्होंने कहा था कि जंगल अनुत्पादक हैं। जंगलों को अनुत्पादक समझा था। अनुत्पादक समझने का मतलब क्या है कि जंगलों से जो चीजें प्राप्त होती हैं वो किसी काम की नहीं है। जनसंख्या बढ़ रही है, व्यापार को बढ़ाना है, इसलिए दूसरी फसलें उगानी चाहिए। ठीक है, तो औपनिवेशिक सरकार यानी कि अंग्रेजी सरकार ने प्रारंभ में जंगलों को अनुत्पादक समझा, अतः जंगलों में खेती करके कृषि उत्पाद तथा राजस्व प्राप्ति हेतु खेती का प्रसार करना आरंभ किया, ताकि खेती से हमें रेवेन्यू भी जनरेट होगा, व्यापारिक फसलें प्राप्त होंगी, इंडस्ट्रीज को बढ़ावा मिलेगा। ठीक है, चलिए तो तीसरा पॉइंट यहाँ पर क्या बन जाता है, जंगलों को अनुत्पादक समझना। ठीक है, चलिए तो अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, लघुत्तरीय प्रश्न ही है, वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर वन प्रबंधन के लिए क्या क्या कदम उठाए गए? क्या कहा गया है, वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर वन प्रबंधन के लिए क्या क्या कदम उठाए गए। ठीक है, चलो भैया देख लेते हैं। तो वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर वन प्रबंधन ने क्या क्या कदम उठाए वो कुछ इस प्रकार से हैं, निम्नलिखित हैं। पहला क्या है, वैज्ञानिक वानिकी के नाम पर भारत में विविध प्रजाति वाले प्राकृतिक वनों को काट डाला। इनने क्या कहा कि भाई साहब जो अलग अलग प्रजाति के वृक्ष होते हैं ना वो किसी काम के नहीं है, ठीक है, इनको काट डालो, ये वैज्ञानिक वानिकी में नहीं आते हैं। इनने एक नई प्रक्रिया शुरू करी थी वैज्ञानिक वानिकी, जिसके लिए imperial forest research institute की स्थापना 1906 में देहरादून में करी थी और वहां पर सिर्फ वैज्ञानिक वानिकी के बारे में ही पढ़ाया जाता था। और इनकी जगह क्या करना चाहिए, जो अलग अलग प्रजाति के पेड़ हैं उनको काट दो और उनकी जगह, इनकी जगह सीधी पंक्ति में एक ही किस्म के पेड़ लगा दिए गए। अलग अलग प्रजाति के पेड़ काट दिए और बहुत बड़े एरिया में सीधी पंक्ति में एक ही प्रजाति के पेड़ लगा दिए, जिसे कहा गया बागान, जैसे चाय के बागान, रबड़ के बागान, कॉफी के बागान एक्सेट्रा। ठीक है, फिर वन विभाग के अधिकारियों ने जंगलों का सर्वेक्षण किया। वन विभाग के अधिकारियों ने क्या किया, जंगलों का सर्वेक्षण किया, विभिन्न किस्म के पेड़ों वाले क्षेत्र की नाप जोख भी इन्होंने करी। ठीक है, यानी वन वानिकी, वैज्ञानिक वानिकी जो ला रहे थे उसके तहत क्या किया, तो अलग अलग प्रजाति वाले पेड़ों को काट दिया, फिर बागानी फसलों को उगाने पर बल दिया। फिर वन विभाग के अधिकारियों ने हर जगह के जंगल का सर्वे किया, सर्वेक्षण किया और विभिन्न किस्म के पेड़ों वाले क्षेत्र की नाप जो करी, कितने क्षेत्रफल में अलग अलग प्रजाति के कितने पेड़ लगे हुए हैं।
ठीक है, ये सब किया। नेक्स्ट, वन प्रबंधन के लिए उन्होंने काफी सारी योजनाएं भी बनाई थी। ठीक है, फिर उन्होंने यह भी तय किया कि बागान का कितना क्षेत्र प्रतिवर्ष काटा जाएगा और कटाई के बाद खाली जमीन पर कितने पेड़ लगाए जाएंगे। ये सब काम उस दौरान वैज्ञानिक वानिकी के जरिए, वैज्ञानिक वानिकी के तहत औपनिवेशिक सरकार जो थी वो कर रही थी। ठीक है, लेकिन वर्तमान समय की हम बात करें तो वर्तमान में पारिस्थितिकी विशेषज्ञों सहित ज्यादातर लोग मानते हैं, जो वर्तमान समय में पारिस्थितिकी विशेषज्ञ हैं, पर्यावरण विशेषज्ञ हैं, वे ज्यादातर लोग मानते हैं कि जो वैज्ञानिक वानिकी की पद्धति उस दौर में लेके आए थे और उस वैज्ञानिक वानिकी की पद्धति के तहत जो नियम कानून लाए थे, जिनके तहत वो काम कर रहे थे, वो पद्धति कतई वैज्ञानिक नहीं थी। उस पद्धति को आप वैज्ञानिक तो कह ही नहीं सकते हो। ऑलराइट, चलिए क्वेश्चन नंबर 14, जर्मन विशेषज्ञ डायट्रिस ब्रैंडिस द्वारा वनों के संरक्षण के लिए दिए गए 3 सुझाव बतलाइए। क्या बताया गया है? जर्मन विशेषज्ञ डायट्रिस ब्रैंडिस द्वारा वनों के संरक्षण के लिए 3 सुझाव बताओ। जो डायट्रिस ब्रैंडिस को औपनिवेशिक सरकार ने यहाँ पर बुलाया था कि वनों का प्रबंधन हमें कैसे करना है, उसके लिए हमें उपाय बताइए, और उनको भारत का पहला वन महानिर्देशक भी चुना गया था। ठीक है, तो अब देखो सुझाव देखो, डायट्रिस ब्रैंडिस ने क्या किया। डायट्रिस ब्रैंडिस ने जंगलों के प्रबंधन के लिए व्यवस्थित तंत्र विकसित करने का सुझाव दिया। ठीक है, कि हमें एक व्यवस्थित तंत्र डेवलप करना होगा जंगलों का, अगर हमें मैनेजमेंट करना है, प्रबंधन करना है तो। ठीक, फिर दूसरा क्या किया, उन्होंने पेड़ों की कटाई और पशुओं को चराने जैसी गतिविधियों पर पाबंदी लगा दी कि जो है अब 3 कैटेगरी में उन्होंने जंगल बांट दिए थे, आरक्षित, सुरक्षित और तीसरा कौन सा था, ग्रामीण वन। तो पेड़ों की कटाई और पशुओं को चराने जैसी गतिविधियों पर पाबंदी लगाकर वनों को आरक्षित करने का उन्होंने सुझाव दिया। और इस तंत्र की अवमानना करके पेड़ काटने वाले किसी भी व्यक्ति को सजा का भागी बनना पड़ेगा। अगर आरक्षित वनों के अंदर कोई व्यक्ति जाता है, पेड़ काटता है, पशुओं को चराता है, तो उसको सजा दी जाएगी, क्योंकि ये कानून के खिलाफ होगा, वन प्रबंधन कानून के खिलाफ होगा, ऐसा उन्होंने कहा था। ठीक, चलिए, तो ये हो गए डायट्रिस ब्रैंडिस के सुझाव। अब है लास्ट लघुत्तरीय प्रश्न, इसके बाद स्टार्ट होंगे दीर्घोत्तरीय प्रश्न। तो क्या कहता है सवाल, 1850 के दशक में अंग्रेजों द्वारा रेल लाइनों का जाल क्यों फैलाया गया? क्या कहा गया है, 1850 के दशक में अंग्रेजों द्वारा रेल लाइनों का जाल क्यों फैलाया गया? रेलों के विस्तार के लिए जंगली लकड़ी की आवश्यकता क्यों थी?
बता दो जल्दी से। 1850 के दशक में अंग्रेजों द्वारा रेल लाइनों का जाल क्यों फैलाया गया और रेलों के विस्तार के लिए जंगली लकड़ी की आवश्यकता क्यों थी? ठीक है, तो भारत में उस दौर में 1850 के दशक में रेलवे का विस्तार तेजी से हो रहा था और भारत में 1853 में, कब, एक और एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको बताती हूँ इसके रिगार्डिंग, 1853 में भारत में पहली ट्रेन चली थी, भारत में पहली रेल चली। ठीक है, अब बात आती है कि कहां से कहां तक चली, तो ये चली थी मुंबई से थाने तक। कहां से कहां तक? मुंबई से थाने तक। क्लियर? अब आ जाओ सवाल पे। तो रेल लाइन का जाल क्यों फैला गया और जंगली लकड़ी की आवश्यकता क्यों थी इसमें, देख लेते हैं। तो देखें, 1850 के दशक में अंग्रेजों द्वारा रेल लाइन का जाल निम्न कारणों से फैला गया। सबसे पहले हम पार्ट 1 की बात कर रहे हैं इसमें, ठीक है। तो देखें कौन कौन से कारण थे। कम समय के अंदर शाही सेना हथियारों तथा औजारों को एक जगह से दूसरी जगह लाने ले जाने के लिए, ठीक है। अब रेलवे का विस्तार होगा, रेल तेज चलती है यानी कि आवागमन में सुविधा होती है, कम समय में सुरक्षित ज्यादा से ज्यादा लोगों को और ज्यादा से ज्यादा सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जा सकता है। तो उनकी जो शाही नौसेना थी ब्रिटिशर्स की, उसके लिए हथियारों और औजारों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए इन्होंने रेलवे का विकास किया। फिर औपनिवेशिक व्यापार की सुविधा के लिए, ठीक है, जो ये व्यापार कर रहे थे कई प्रकार की फसलों का, रॉ मटेरियल का, प्रोडक्ट्स का, तो आसानी से ये चीजें और कम समय में बिना खराब हुए सुरक्षित एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएं, ठीक है। फिर रेलों के विस्तार के लिए जंगली लकड़ी की आवश्यकता स्लीपरों और ईंधन की पूर्ति के लिए थी। अब दूसरा पार्ट हमसे पूछा है कि रेलों के विस्तार के लिए जंगली लकड़ी की आवश्यकता क्यों थी। तो जंगली लकड़ी की जो आवश्यकता थी, लकड़ी का प्रयोग रेलवे में हो रहा था, वो इसलिए हो रहा था कि पहली बात तो ये है कि जो पटरियां होती थी, पटरियों में लगाए जाते थे स्लीपर्स, वो बनते थे लकड़ियों के, और उन स्लीपर से पटरियों का बैलेंस बना रहता था, वो एक ही जगह स्थिर रहती थी, ठीक है। तो वो स्लीपर लकड़ी के बनाए जाते थे। और दूसरा ईंधन की पूर्ति रेलवे के लिए कैसे, क्योंकि उस समय चलते थे भाप के इंजन, भाप से चलने वाले इंजन, स्टीम इंजन, तो उसमें क्या लगेगा, ईंधन लगेगा, कोयला लगेगा, कोयले की भाप से वो ट्रेन चलती थी। तो रेलवे के विस्तार के लिए जंगली लकड़ी की आवश्यकता स्लीपरों और ईंधन की पूर्ति के लिए थी। ऑलराइट, चलिए, तो लघुत्तरीय प्रश्न तो हो चुके हैं, अब बारी आती है दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों की। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में यहाँ पर पहला सवाल है, पहला सवाल है, अब देखो कितना लिखना है, 8 से 10 लाइन में लिखना है, मैक्सिमम 11 हो सकती है, उससे ज्यादा नहीं लिखना है। और पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे अपन हर एक दीर्घोत्तरीय सवाल में, ठीक है। हर चीज समझ में आएगी आपको। बहुत आसान होता है दीर्घोत्तरीय प्रश्नों को लिखना और याद करना दोनों। यहीं पे आप घबरा जाते हो कि इतना लंबा आंसर हम कैसे याद करें और कम समय में लंबा आंसर कैसे लिखें ताकि हम पेपर में जितना टाइम मिलता है उसके अंदर ही हम पेपर कंप्लीट कर पाए। तो देखो सुनो अच्छे से, पहली बात 8 से 10 लाइन में लिखना है। बात करेंगे अपन point to point, point to point लिखना है। एकदम थ्योरेटिकल फॉर्म में आप लिखेंगे तो आपको याद भी नहीं होगा, पॉइंट्स लिखते हैं तो याद होता है। अब देखो, अच्छे जंगल के बारे में वनपालों तथा ग्रामीणों के विचार में क्या भिन्नता थी? क्या पूछा गया है? अच्छे जंगल के बारे में वनपालों तथा ग्रामीणों के विचार में क्या भिन्नता थी? देख लेते हैं। वनपाल यानी कि जो वन रक्षक होते थे, वनों में काम करते थे, उनकी सुरक्षा का काम करते थे। तो अच्छे जंगल के बारे में वनपालों तथा ग्रामीणों के विचार में निम्न भिन्नता थी। कैसे इन दोनों के विचार अलग अलग थे? पहला पॉइंट है कि वनपाल जो थे वो वैज्ञानिक वानिकी के पक्ष में थे, कि वैज्ञानिक वानिकी के तहत खेती करी जानी चाहिए, मतलब काम किया जाना चाहिए, ठीक है। तो ग्रामीण अपनी पारंपरिक वानिकी के पक्ष में थे कि जैसे हम पहले वनों में काम करते थे हम वैसे करेंगे, ठीक है। अब वैज्ञानिक वानिकी में क्या होता था, पेड़ों को काट दिया जाता था, बागान लगाए जाते थे, पशुओं को चरने की अनुमति नहीं थी, लोगों को वनोत्पाद लेने की अनुमति नहीं थी, लेकिन पारंपरिक तरीके में ये सब शामिल था। एक भिन्नता ये थी। दूसरी क्या है, ग्रामीण अपनी अपनी अलग अलग जरूरतों जैसे ईंधन, चारे व पत्तों की पूर्ति के लिए, अब हर चीज चाहिए, ठीक है, तो इन सब की पूर्ति के लिए वनों में विभिन्न प्रजातियों को चाहते थे, क्योंकि अलग अलग प्रजाति के वृक्षों से अलग अलग चीजों की पूर्ति हो सकती है, तो अलग अलग प्रजाति के वृक्ष होने चाहिए। ईंधन के लिए जिस पेड़ से ईंधन वाली लकड़ी मिलती है वो मिलनी चाहिए, चारे व पत्ते किस पौधे के सही रहते हैं वो मिलने चाहिए, तो इसके लिए अलग अलग प्रजाति के वृक्ष ये चाहते थे ग्रामीण व्यक्ति, ठीक है। जबकि वन विभाग क्या करता था, वन विभाग को ऐसे पेड़ों की जरूरत थी जो जहाजों और रेलवे के लिए इमारती लकड़ी मुहैया करा सके। वन विभाग क्या करता था कि हमें एक प्रजाति के पेड़ चाहिए क्योंकि हमें लकड़ी चाहिए, ठीक है, तो ऐसी लकड़ियां जो सख्त यानी कठोर, लंबी और सीधी हो, ऐसी लकड़ी वाले पेड़ चाहिए। इसलिए वनपालों ने सागौन और साल जैसी प्रजातियों को प्रोत्साहित किया और दूसरी किस्में काट डाली, क्योंकि सागौन और साल के वृक्ष जो होते हैं उनकी लकड़ी बहुत मजबूत होती है, लंबी होती है, कठोर होती है, कई सालों तक चलती है, ठीक है। तो ये जो दो भिन्नताएं हैं ये तो हमने जान ली। ऑलराइट, चलें आगे। चलिए, अब है क्वेश्चन नंबर 17, घुमंतु कृषि किसे कहते हैं अथवा घुमंतु कृषि पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। ठीक है, घुमंतु कृषि को और क्या कहते हैं बताइए कमेंट करके। घुमंतु खेती को और क्या कहा जाता है, घुमंतु कृषि किसे कहते हैं, घुमंतु कृषि पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। चलिए देखते हैं। घुमंतु कृषि जो है एशिया, अफ्रीका व दक्षिण अमेरिका के अनेक भागों में खेती का एक परंपरागत तरीका है। सबसे पहले तो हमने ये जान लिया कि किस क्षेत्र में होती है और क्या है। तो ये परंपरागत कृषि का एक तरीका है जो मुख्य रूप से एशिया, अफ्रीका और दक्षिण अमेरिका के अनेक भागों में अपनाया जाता है। एक बात, ठीक है। अब जैसा कि इसके शब्द से स्पष्ट है घुमंतु कृषि, और इसको हम झूम कृषि या स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जानते हैं। झूम कृषि या स्थानांतरित कृषि के नाम से भी जानते हैं। तो घुमंतु, झूम या स्थानांतरित से हमें यह समझ में आ रहा है कि एक जगह स्टेबल रह के ये खेती नहीं करी जाती, अलग अलग जगह जाके करी जाती है। ठीक है, तो इसमें किसी स्थान पर स्थायी रूप से कृषि नहीं करी जाती कि एक क्षेत्रफल में कई वर्षों तक खेती हो रही है। भाई अपने जो खेत होते हैं वो अपने हैं, हमेशा उनमें हम खेती का काम करेंगे, ठीक है, उसी जगह पर काम करेंगे, कहीं दूसरी जगह जाके तो काम करेंगे नहीं। ठीक है, हाँ दूसरा खेत आपने ले लिया वहां जाके जरूर काम करेंगे, वो एक अलग बात है। ठीक है, घुमंतु कृषि के लिए जंगल के कुछ भागों को बारी बारी से काटा और जलाया जाता है। इसमें क्या करते हैं, जंगल के कुछ भाग को जला दिया, काट दिया, यानी कि जंगल को साफ कर दिया, और जो जलाया उससे जो राख मिली, ठीक है, उस राख में मानसून की पहली बारिश के बाद इस राख में बीज बो दिए जाते हैं और अक्टूबर नवंबर तक फसल तैयार हो गई तो उसको काट लिया जाता है। ठीक है, फिर क्या होता है, 2 साल तक इस क्षेत्र में खेती होती है। अब सुनना, इस स्थानांतरित या झूम या घुमंतु का क्या मतलब है, यानी कि बहुत कम समय तक खेती होती है, 2 वर्ष तक। फिर 2 वर्ष के बाद क्या होता है भाई साहब, 2 वर्ष के बाद वो दूसरे क्षेत्र पर जाते हैं वो लोग, ठीक है, और उस क्षेत्र को काटते जलाते हैं, वहां खेती करते हैं। 2 साल तक वहां करी, फिर दूसरी जगह गए, और जहां जिस क्षेत्र पर 2 साल तक उन्होंने खेती करी है उसको वो 12 से 18 साल तक के लिए खाली छोड़ देते हैं, जिसको कहा जाता है प्रतिभूमि। तो वहां क्या उगाएगा, फिर से जंगल उगाएगा। ठीक है, ऐसा होता है। तो इन खेतों को 2-1 साल खेती करने के बाद इन्हें 12 से 18 साल तक के लिए परती छोड़ दिया जाता है, यानी कि खाली छोड़ दिया जाता है।
जिससे वहां फिर से जंगल पनप पाए। ठीक, फिर घुमंतु कृषि में मिश्रित फसलें उगाई जाती हैं। ठीक है, कैसे? यानी कि दो फसलें एक साथ उगाई जाती हैं, जैसे कि मध्य भारत और अफ्रीका में ज्वार बाजरा, ब्राजील में कसावा और लैटिन अमेरिका के अन्य भागों में मक्का व फलियों की फसल उगाई जाती है। क्लियर है कंसेप्ट? ठीक है, तो ये सारी बातें आपको लिख देनी है। अब इन सब बातों को मैंने आप देखना कि एकदम पॉइंट टू पॉइंट बताया है। पॉइंट टू पॉइंट बताने का क्या मतलब है? पॉइंट टू पॉइंट है सारी बातें, इसीलिए आपको आसानी से याद होंगी। और पॉइंट्स जब हम बनाते हैं तो एक पॉइंट की कनेक्टिविटी दूसरे पॉइंट से होती है, और जब कनेक्टिविटी होती है तो आपको याद करने में आसानी होती है। बस यही तरीका है, यही एकमात्र तरीका है लंबे आंसर को याद करने का और लिखने का। एकदम थियोरेटिकल फॉर्म में आपको याद नहीं करना है कि एक पेज में सीधा शुरू की लाइन से यहाँ से बिल्कुल चालू होता है, कहीं कोई गैप नहीं, कहीं कोई पॉइंट नहीं, और आप जो है लिखते जा रहे हो और रटते जा रहे हो, ऐसा नहीं। ठीक है, चलिए अब है नेक्स्ट क्वेश्चन 18, डच उपनिवेशकों द्वारा लागू किए गए वन कानूनों का जावा के स्थानीय निवासियों पर क्या प्रभाव पड़ा? क्या पूछा गया है? जो डच उपनिवेशी है, डच उपनिवेशकों द्वारा लागू किए गए वन कानूनों का जावा के स्थानीय निवासियों पर क्या प्रभाव पड़ा? क्योंकि डचों ने कहाँ शासन किया था अपना, कहाँ किस क्षेत्र को औपनिवेशिक क्षेत्र बनाया था? इंडोनेशिया का एक आइलैंड, इंडोनेशिया का एक द्वीप है, एशियाई देश ही है इंडोनेशिया, वहां का एक द्वीप है जावा। ठीक है, वहां पर अपना औपनिवेशिक शासन स्थापित किया था। तो डच उपनिवेशकों ने जो वन कानून बनाए थे उनका प्रभाव जावा के स्थानीय निवासियों पर क्या पड़ा? हमने पढ़ा है जावा के जंगलों के बारे में, तो चलिए समझते हैं इसको भी। देखें, वन कानूनों का जावा के स्थानीय निवासियों पर निम्न प्रभाव पड़ा। क्या प्रभाव पड़ा देख लेते हैं। ग्रामीणों की जंगल तक पहुंच पर अनेक बंदिशें लगा दी। ग्रामीणों के साथ क्या किया कि आप जंगल पर नहीं पहुंच सकते, यानी कि जैसे आरक्षित वन जो है आप उन तक नहीं पहुंच सकते। तो ग्रामीणों के जंगल तक पहुंच पर अनेक बंदिशें यानी कि पाबंदियां यानी कि रोक टोक लगा दी। फिर दूसरा पॉइंट क्या है कि ग्रामीणों द्वारा केवल चुने हुए जंगलों से ही नाव व घर बनाने जैसे विशेष उद्देश्यों के लिए लकड़ी काटी जा सकती थी, और वह भी कड़ी निगरानी में। ठीक है, तो ग्रामीणों द्वारा क्या किया जाता था, केवल चुने हुए जंगलों से ही नाव और घर बनाने के लिए विशेष उद्देश्यों के लिए लकड़ी काटी जाती थी, और वही भी कड़ी निगरानी में। ग्रामीण जो है निगरानी में लकड़ी काट सकते थे जावा के जंगलों से, वो भी किस लिए, खुद की नाव बनाने के लिए, खुद का घर बनाने के लिए। फिर ग्रामीणों को मवेशी चराने यानी कि अपने पशु चराने, बिना परमिट लकड़ी ढोने यानी कि उनके पास लाइसेंस होना चाहिए लकड़ी ढोने के लिए, लकड़ी ढोने या जंगल से जंगल से गुजरने वाली सड़क पर, यानी कि जावा के जंगलों से जो सड़क गुजरती थी, उस सड़क से, जंगल से गुजरने वाली सड़क से वो ग्रामीण लोग अपनी घोड़ा गाड़ी या जानवरों पर चढ़कर नहीं आ जा सकते थे। और अगर वो जंगल के रास्ते से अपनी घोड़ा गाड़ी पर चढ़कर या किसी जानवर पर चढ़कर वहां से गुजरते थे तो उनको सजा दी जाती थी, उनको दंडित किया जाता था। ठीक है, जो वन कानून बनाए थे जावा में डच उपनिवेशियों ने, उनका असर जावा के स्थानीय निवासियों पर, ग्रामीणों पर कुछ इस तरीके से पड़ा था। ऑलराइट, चलिए फिर और क्या हुआ था? डचों द्वारा जंगलों में खेती की जमीनों पर लगान दिया गया, ठीक है, और लगान लिया गया, लगान लगा दिया गया, यानी कि जो जंगल की जमीन में खेती करी जाती थी, अगर आप वहां पर खेती करते हो तो वहां से आपसे डच औपनिवेशिक सरकार क्या वसूलेगी? टैक्स वसूलेगी, लगान यानी कि टैक्स, कर वसूलेगी। और बाद में लकड़ी ढोने के लिए मुफ्त भैंसें उपलब्ध कराने की शर्त पर इसे मुक्त करा दिया। क्या कहा कि ठीक है, हम आपका लगान मुफ्त कर, लगान फ्री कर देते हैं, आपको लगान मुक्त कर देते हैं। आपको क्या करना पड़ेगा, जो लकड़ी ढोने के लिए <coughs> जो पशु की आवश्यकता होती है, भैंसों की आवश्यकता होती है, वो हमें आपको फ्री में उपलब्ध करवानी पड़ेंगी, तो हम आपका लगान मुक्त कर देंगे। फिर वन ग्रामवासियों के वन भूमि पर खेती करने के अधिकार सीमित कर दिए गए। क्या कहा गया है, जो वन ग्रामवासी थे उनके वन ग्रामवासियों के वन भूमि पर खेती करने के अधिकार सीमित कर दिए, क्योंकि जंगल की जो जमीन है उस पर आप अच्छे से खेती नहीं कर सकते, पूरे अधिकार के साथ खेती नहीं कर सकते, आपको टैक्स भरना पड़ेगा, कहीं कुछ करना पड़ेगा, कहीं कुछ करना पड़ेगा। ऑलराइट, चलिए सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज का, सामिन की चुनौती पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो कौन था सामिन, कोई बताएगा सामिन कौन था? सामिन की चुनौती, इसका एक अलग से मैंने आपको पूरा टॉपिक पढ़ाया है, एक वीडियो में ये टॉपिक पढ़ाया है, सेपरेट वीडियो है इसका। सामिन कौन था बताइए जल्दी से। सामिन की चुनौती पर संक्षिप्त टिप्पणी, तो देख लेते हैं। सामिन का पूरा नाम था सुरोंतिको सामिन। क्या नाम था सामिन का? नाम सुरोंतिको सामिन था, और वह जावा के सागौन के जंगलों में स्थित रानदुबला तुंग गांव का रहने वाला था। कौन था? जावा का था पहली बात। और जावा के जो सागौन के जंगल थे, वो जंगल जहां सागौन वृक्ष के पेड़ लगे होते थे, उन जंगलों में स्थित रानदुबलातुंग गांव का रहने वाला था। ये हो गया इसका बेसिक इंट्रोडक्शन के पूरा नाम इसका सुरोंतिको सामिन था, ये यहाँ यहाँ रहता था। अब उसने क्या किया, उसने किस तरीके से डचों को चुनौती दी? उसने चुनौती दी, उसने कहा कि डचों के जंगलों पर राज की मालिकाने पर उसने सवाल खड़े कर दिए कि डच सरकार यहाँ पर आई है और हमारे जंगलों पर इनका मालिकाना अधिकार कैसे हो सकता है, राज्य के मालिकाना अधिकार कैसे हो सकता है। ठीक है, हमारे जंगल हैं, सरकार ये बना रहे हैं और हमारे जंगलों पर अधिकार ये कर रहे हैं, मालिक ये कैसे बन सकते हैं। ठीक, फिर उसका तर्क था, अब सुनना उसका तर्क कितना सही तर्क था। उसका तर्क था कि हवा, पानी, जमीन और लकड़ी राज्य की बनाई हुई नहीं है, किसी सरकार ने बनाई है हवा को, किसी सरकार ने पानी को बनाया है, किसी सरकार ने जमीन को बनाया है या किसी सरकार ने लकड़ी बनाई। ये सब किसकी then है? ये सब उस प्रकृति की देन है। तो इस पर आपका मालिकाना हक कैसे हो सकता है? आप इन सब चीजों के हवा, पानी, पेड़ पौधे, जमीन, लकड़ी, इसके मालिक कैसे हो सकते हैं आप? ठीक है, तो ये सब चीजें आपकी बनाई हुई नहीं है, इसलिए उन पर उसका अधिकार नहीं हो सकता, यानी कि किसी भी राज्य का या राज्य की शक्ति का या किसी औपनिवेशिक शासन का या किसी सरकार का अधिकार नहीं हो सकता है। ऐसी बात सामिन ने कही थी। और जल्द ही जल्द ही उसके नेतृत्व में, यानी कि सामिन के लीडरशिप में एक व्यापक आंदोलन खड़ा हो गया। ठीक है, और 1907 तक 3000 परिवार उसके विचारों को मानने लगे थे, यानी कि जावा के 3000 परिवार ऐसे थे जो सामिन को मानने लगे थे। और डच लोग जब जमीन का सर्वेक्षण करने आए तो कुछ सामिनवादियों ने, अब सामिनवादी क्या है, जो सामिन को मानने लगे थे, सामिन को फॉलो करने लगे थे, उसके समर्थक बन गए थे। ठीक है, तो उन सामिनवादियों ने क्या किया, जब डच जमीन का सर्वेक्षण करने आए तो सामिनवादी जमीन पर लेट गए। ठीक है, कि भाई अब आप करो इस जमीन का सर्वेक्षण। तो जमीन पर लेटकर उनका विरोध किया कि आप यहाँ का सर्वेक्षण नहीं कर सकते। और जबकि कुछ लोगों ने क्या किया, लगान या जुर्माना भरने या बेगार करने से इनकार कर दिया। कुछ लोग जमीन पर लेट गए और कुछ ने कहा कि हम ये लगान नहीं भरेंगे, खेतों का या जंगलों का टैक्स नहीं भरेंगे, जुर्माना नहीं भरेंगे और ना ही आपकी बेगार करेंगे। बेगार का मतलब क्या होता था कि बिना पैसे दिए किसी से जबरन काम करवाना और वो काम ना करे तो उसको दंडित करना। ठीक है, तो ये थी डच औपनिवेशिक सरकार को सामिन की चुनौती। ऑलराइट, चलिए तो 19 क्वेश्चन हो चुके हैं और अब है आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20। प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध द्वारा भारत तथा जावा के वनों के प्रभावित होने के तीन प्रकार लिखिए। क्या कहा गया है? प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध द्वारा भारत तथा जावा के वनों के प्रभावित होने के तीन प्रकार लिखिए या तीन कारण लिखिए। किस तरीके से भारत और जावा के जंगल फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान प्रभावित हुए थे, ये बात आपसे पूछी गई है। देखा जाए, चलिए, प्रथम तथा द्वितीय विश्व युद्ध में भारत तथा जावा के वन निम्न प्रकार से प्रभावित हुए। कैसे? पहला क्या है, दोनों विश्व युद्धों में भारत तथा जावा में युद्ध की जरूरतों को पूरा करने के लिए औपनिवेशिक सरकार द्वारा मकर वृक्ष काटे गए थे। ठीक है, फिर युद्ध के चलते वन संरक्षण की कार्य योजनाओं को स्थगित कर दिया गया। युद्ध के चलते क्या किया गया, वन संरक्षण की जो कार्य योजनाएं चल रही थी उनको स्थगित कर दिया कि वनों को संरक्षण नहीं करना है, बस अंधाधुंध यहाँ से चीजें प्राप्त करनी है ताकि युद्ध की पूर्ति हो। युद्ध में जो हथियार बनाए जाने, प्रयोग में लाए जाने, वो इन जंगलों से बनेंगे और भी जो जरूरतें पूरे जंगलों से पूरी होंगी। फिर सरकार का ध्यान बटने से स्थानीय निवासियों ने भी वनों में खेती का विस्तार किया। अब वन संरक्षण कार्य योजनाएं जो है रोक दी गई हैं, सरकार का ध्यान भी हट गया है क्योंकि यूरोप में ही विश्व युद्ध चल रहा है और यूरोपीय औपनिवेशिक सरकार ही जावा में और यहाँ पर भारत में अपना शासन बनाए हुए हैं, तो सरकार का ध्यान बट गया। तो जो वहां के स्थानीय लोग थे उन्होंने वनों में खेती का विस्तार किया कि भाई उनकी जमीन ज्यादा से ज्यादा हो जाए। ठीक है, फिर जावा पर जापानियों ने कब्जे के बाद वनों का निर्मम दोहन किया और जबकि भारत में ब्रिटिश सरकार ने जमकर वनों का दोहन किया। तो जावा में जापान की सरकार ने किया, जापानियों ने कब्जा किया और भारत में किसने किया, ब्रिटिश सरकार ने किया। और इस तरीके से फर्स्ट और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान क्या होता है, भारत और जावा के जंगलों का अंधाधुंध विनाश होता है, अंधाधुंध उनकी कटाई होती है। तो इस तरीके से आज का ये सेशन आपका यहीं पर खत्म होता है। मैंने बात करी थी आपसे कि मैं 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको कराऊंगी जिसमें शामिल होंगे अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न। ऑलराइट, चलिए तो सेशन तो यहीं पर खत्म हो गया है। अब आपको क्या करना है, रिवीजन तो करना ही है, जो आज पढ़ाया है उसका रिवीजन आपको करना ही है। दूसरी बात, नोटिफिकेशन बेल आइकन को जल्दी से प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो आता है आप तुरंत ही हमारे साथ जुड़ पाएं और हमारे सेशन को ज्वाइन कर पाएं। तो अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें अवेलेबल हैं मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number 1 100% free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, उसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं, सारी चीजें सारी जानकारी के साथ प्राप्त कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में अवेलेबल हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ Delhi, Bihar, UP, MP, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। काफी सारे स्पेशल कोर्सेज हैं जैसे कि वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश, और इतने सारे कोर्सेस आपको एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाले हैं। मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.